हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC learning point पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे gx work 3 और GT सिमुलेटर 3 को आपस में कम्युनिकेट करने के बारे में। gx work 3 में हमको फर्स्ट प्रोग्राम किस तरीके से बनाना है और GT सिमुलेटर में हमको फर्स्ट HMI कैसे डिज़ाइन करना है, HMI को प्रोग्रामिंग के साथ कैसे कम्युनिकेट कराना है और प्रोग्रामिंग को सिमुलेशन कैसे कराना है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमको पीएलसी की प्रोग्रामिंग करने के लिए gx work 3 या gx work 2 की ज़रूरत पड़ेगी। gx work 3 और gx work 2 दोनों में HMI के साथ में सिमुलेशन पॉसिबल है। अभी मैं gx work 3 के साथ में प्रोग्रामिंग करने जा रहा हूँ। तो सबसे पहले हम ओपन करेंगे gx work 3 को, जो कि Mitsubishi PLC programming का एक सॉफ्टवेयर है। इस तरह की एक विंडो ओपन होती है। हमको यहाँ पर देखिए प्रोजेक्ट पर एक बार क्लिक करना है, फिर हमको यदि न्यू प्रोग्राम बनाना है तो न्यू पर सिलेक्ट करना है, ठीक है ना। हम क्यू सीरीज़ की प्रोग्रामिंग सीखने वाले हैं, तो यहाँ पर Q C P U Q mode select करना है, उसके बाद ओके करना है। इस तरह की एक नई विंडो ओपन होती है। यहाँ पर सीरीज़ में क्यू सी पी यू सिलेक्ट करना है और टाइप में Q zero two U C P U हमको सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पर सिंपल प्रोजेक्ट रहेगा, लैंग्वेज में हम लेडर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद देखिए ओके करेंगे। अब देखिए ये एक प्रोग्रामिंग विंडो ओपन होती है। इसमें हमको सबसे पहले लिखना है L D space X zero. L D का मतलब होता है ओपन कॉन्टैक्ट, एक्स जीरो का मतलब एक्स जीरो एक इनपुट एड्रेसिंग है, ठीक है। इसके बाद हम यदि एंटर करते हैं तो इस तरह का एक यहाँ पर एक्स जीरो लिखा हुआ आता है। उसके बाद हमको लिखना है O U T out space Y zero, ठीक है। हमको फिर एक बार इंटर करना है तो इस तरह से यहाँ पर आउटपुट लिखा हुआ आता है और वाई जीरो लिखा रहता है, ठीक है ना। अब देखिए हमको यहाँ पर नीचे जाना है, फिर लिखना है और ओ आर और लॉजिक हम बनाएंगे, स्पेस करके लिखना है वाई जीरो, फिर हमको करना है इंटर। तो इस तरह का एक लॉजिक बन जाता है। यदि हम एक्स जीरो को प्रेस करते हैं तो वाई जीरो ऑन हो जाता है और प्रेस करने के बाद वो लेच हो जाता है, तो वाई जीरो हमेशा फिर ऑन ही रहेगा, ठीक है ना। एक प्रोग्राम और हम बना लेते हैं। यहाँ पर लिखेंगे L D space X one, फिर इंटर करेंगे, फिर लिखेंगे O U T out space Y one, ठीक है ना। यदि हम एक्स वन को प्रेस करेंगे तो वाई वन आउटपुट ऑन होता है, ठीक है। एक्स जीरो को प्रेस करेंगे तो वाई जीरो ऑन होगा। हमको यहाँ पर कंपाइल में जाना है, इसके बाद रिबिल्ड आल में जाना है। रिबिल्ड के बाद देखिए यहाँ पर हमको एक सिमुलेशन का ऑप्शन मिलता है, स्टार्ट स्टॉप सिमुलेशन। तो हम यदि एक बार यहाँ पर क्लिक करते हैं तो ये जो प्रोग्राम है ये इस सिमुलेटर के अंदर अपलोड हो जाता है, ठीक है। मेरे पास जो सिमुलेटर है, जब हम सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करते हैं तो उसके साथ में सिमुलेटर भी ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाता है। मेरे पास जी एक्स सिमुलेटर 2 है, ठीक है ना। तो इसके अंदर ये प्रोग्राम देखिए यहाँ पर अपलोड हो गया है, कंप्लीट हो चुका है। इसके बाद हम यहाँ से क्लोज कर देंगे। यहाँ पर मोड का सिग्नल ग्रीन हो जाता है और रन का सिग्नल भी ग्रीन हो जाता है।
एरर नहीं है, ठीक है ना। अब यदि हमको इस एक्स जीरो को ऑन करना है तो हमको राइट क्लिक करना पड़ेगा और यहाँ पर देखिए डीबग, डीबग में जाने के बाद मॉडिफाई वैल्यू पर क्लिक करते हैं। फिर एक्स जीरो को यदि हम ऑन करते हैं तो देखिए वाई ज़ीरो ऑन हो जाता है, ठीक है। फिर यदि इसको हम ऑफ करते हैं तो एक्स ज़ीरो ऑफ हो जाता है, लेकिन वाई ज़ीरो ऑन रहता है क्योंकि इसको यहाँ से सप्लाई मिल रही होती है, इसको हम बोलते हैं लेचिंग सर्किट, ठीक है ना। इसके बाद यदि हमको एक्स वन को ऑन करना है, देखिए यहाँ पर एक्स ज़ीरो की जगह मैं लिखता हूँ एक्स वन, उसको यदि मैं ऑन करता हूँ तो वाई ज़ीरो, वाई वन ऑन होता है और ऑफ कर देता हूँ तो यहाँ पर देखिए वाई वन ऑफ हो जाता है, ठीक है। इसको देखिए एक बार मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और इसकी एक शॉर्टकट की आपको बताता हूँ। एक्स वन पर एक बार हम क्लिक करेंगे और शिफ्ट प्लस इंटर, शिफ्ट और इंटर को एक साथ दबाते हैं तो कोई भी इनपुट फोर्सली ऑन हो जाता है। यहाँ पर देखिए इसको ऑन करना है तो शिफ्ट और इंटर एक बार प्रेस करता हूँ तो ऑन हो जाता है, शिफ्ट इंटर प्रेस करने पे ऑफ हो जाता है। फिर से देखिए एक्स वन को भी मैं एक बार ऑफ कर देता हूँ। इसको एक बार मैं मिनिमाइज़ करता हूँ और इस प्रोग्राम को फिर से हम थोड़ा सा चेंज करके देखते हैं। प्रोग्राम को चेंज करने के लिए देखिए यहाँ पर अपने को एक ऑप्शन मिलता है मॉनिटर राइट मोड। तो मॉनिटर राइट मोड पर जब हम क्लिक करते हैं उसके बाद यहाँ पर देखिए इस तरह का एक ये पॉपअप आता है। हमको यहाँ पर एक बार ओके करना है और यहाँ पर हम लिखेंगे L D I space X two. L D I का मतलब होता है एक एन सी कॉन्टैक्ट और एक्स टू एक एड्रेसिंग है, ठीक है ना। तो ये एक एन सी कॉन्टैक्ट है, यदि इसको हम प्रेस करते हैं तो ये ओपन हो जाएगा और इस वाई ज़ीरो को ऑफ कर देगा, ठीक है। इस पूरे लॉजिक को हम बोलते हैं स्टार्ट स्टॉप लॉजिक। अब देखिए हम इस प्रोग्राम को एक बार चेंज करके देखते हैं। कंपाइल पर एक बार क्लिक करेंगे, फिर ऑनलाइन प्रोग्राम चेंज पर हम क्लिक करेंगे। शिफ्ट प्लस एफ फोर से भी हम इस प्रोग्राम को ऑनलाइन चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। ओके करने के बाद देखिए इस तरह का एक पॉपअप ओपन होता है, ऑनलाइन चेंज हैज़ कंप्लीट, ठीक है। फिर यहाँ पर ओके एक बार मैं प्रेस कर देता हूँ तो देखिए प्रोग्राम ऑनलाइन ही था, उसके बाद भी इसमें चेंजेस हो गए हैं। मित्सुबिशी पीएलसी में ये एक बहुत ही बड़ा एडवांटेज है। अब देखिए मैं इसको ऑन करता हूँ, शिफ्ट प्लस इंटर एक बार प्रेस करूँगा तो वाई ज़ीरो ऑन है। अब यदि मैं एक्स टू को ऑन करता हूँ, शिफ्ट प्लस इंटर, ठीक है, तो देखो वाई ज़ीरो ऑफ हो गया, ठीक है। फिर से शिफ्ट प्लस इंटर करूँगा तो एक्स ज़ीरो तो ऑन है, एक्स टू ऑन हो जाएगा, उसकी वजह से वाई ज़ीरो भी ऑन हो जाता है, ठीक है ना। अब इस प्रोग्राम को हम एच एम आई पर डिज़ाइन करके देख लेते हैं। एच एम आई को डिज़ाइन करने के लिए जी टी डिज़ाइनर थ्री सॉफ्टवेयर को ओपन करना है। ये डाउनलोड कहाँ से करना है, कैसे करना है, अपडेटेड वर्जन कैसे डाउनलोड करना है, इसके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बता दिया, ठीक है। आज हम स्क्रीन को डिज़ाइन करके देखेंगे। देखिए इस तरह की एक विंडो ओपन होती है, हमको यहाँ पर न्यू पर एक बार क्लिक करना है, फिर यहाँ पर हमको एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करना है।
G T twenty seven V इसकी जो लेंथ विड्थ है वो है six forty into four eighty, ठीक है। हमको किस टाइप की सिलेक्ट करना है वो यहाँ से हम सिलेक्ट कर सकते हैं, बड़ी या छोटी यदि हमको सिलेक्ट करना है। देखिए यहाँ पर हमको आगे नेक्स्ट पर एक बार क्लिक करना है। नेक्स्ट पर जब हम क्लिक करते हैं तो इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होता है। उसके बाद हमको फिर से एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करना है। देखिए कम्युनिकेशन हमको कैसे कराना है, तो हमको मित्सुबिशी पीएलसी की हम प्रोग्रामिंग कर रहे हैं तो हमको यहाँ पर मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक ही सिलेक्ट करना है। कंट्रोलर टाइप में हम I Q R, R N M T, N C R T, C R eight double zero D ये सिलेक्ट करेंगे, ठीक है, क्योंकि हम क्यू सीरीज़ की पी एल सी की प्रोग्रामिंग कर रहे हैं, ठीक है ना। एफ एक्स सीरीज़ की करेंगे तो एफ एक्स लिखेंगे, एल सीरीज़ की करेंगे तो एल सीरीज़ लिखेंगे। ए सीरीज़ के पी एल सी बहुत ही पुराने पी एल सी है जो कि बहुत ही साइज़ में बड़े पी एल सी होते थे। हमको यहाँ पर आई क्यू आर सेलेक्ट करना है, ठीक है। उसके बाद देखिए हम एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पर हमको एक बार कंट्रोलर की सेटिंग पर क्लिक करना है, तो यहाँ पर ईथरनेट मल्टी पर एक बार क्लिक करना है। फिर हम एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो देखिए कम्युनिकेशन ड्राइवर ईथरनेट में मित्सुबिशी इलेक्ट्रिक गेटवे। आगे देखिए हमको यहाँ पर एक बार नेक्स्ट पर क्लिक करना है। इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होता है। सी एच का मतलब होता है चैनल, तो यहाँ पर देखिए चैनल वन है और ईथरनेट मल्टी है, मेल से आई क्यू हमने सिलेक्ट किया है, कम्युनिकेशन ड्राइवर ईथरनेट हमने यूज़ किया है, ठीक है ना। उसके बाद हमको फिर से नेक्स्ट पर एक बार क्लिक करना है। जो आईपी एड्रेस है वो बाय डिफ़ॉल्ट डला हुआ है, इसमें हमको ज़्यादा चेंजेस करने नहीं है। फिर एक बार हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का एक विंडो ओपन होता है। एक बार फिर हम एक बार एक बार फिर हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आ, कलर ऑप्शन आता है, हमको कौन सा कलर चूज़ करना है। तो अभी मैं बेसिक ब्लू कलर चूज़ कर लेता हूँ। उसके बाद देखिए हमको नेक्स्ट पर एक बार क्लिक करना है। इस तरह की पूरी ये डिटेल लिखी हुई आती है, इस डिटेल को आप पढ़ सकते हो। उसके बाद देखिए हमको यहाँ पर एक बार फिनिश पर क्लिक करना है। इस तरह की एक विंडो ओपन होती है। यदि हम वर्जन वन यूज़ करते हैं तो हमको ये फीचर्स मिलते हैं, और जो वर्जन टू अपग्रेडेड हुआ है उसमें इस तरह के फीचर्स मिल जाते हैं, ठीक है। हम वन या टू कोई भी चूज़ कर सकते हैं। देखिए हमको प्रोग्रामिंग के हिसाब से एक्स जीरो, एक्स वन और एक्स टू तीन स्विच की ज़रूरत है, तो हम यहाँ पर एक बार बिट स्विच पर क्लिक करेंगे। फिर यहाँ पर जाके हमको डबल क्लिक करके इस तरह से जितना बड़ा स्विच चाहिए उतना बड़ा हम यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं, ठीक है ना। इस स्विच पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर हम डबल क्लिक करेंगे। देखिए डिवाइस में हमको लिखना है एक्स जीरो, ठीक है। तो एक्स जीरो एक इनपुट है। उसके बाद देखिए आ, ये स्विच हमको मोमेंट्री रखना है, सेट रखना है, रीसेट रखना है या अल्टरनेट रखना है, ठीक है। मोमेंट्री का मतलब यदि हम एक बार प्रेस कर देते हैं तो वो ऑन हो जाता है और रिलीज़ कर देते हैं तो ऑफ हो जाता है। सेट का मतलब यदि हमने एक बार प्रेस करके रिलीज़ कर दिया तो वो ऑन ही रहेगा, ठीक। फिर उसको ऑफ करने के लिए एक बार फिर प्रेस करना पड़ेगा, ठीक है ना। अल्टरनेट मतलब यदि ऑन है तो हम प्रेस करते हैं तो ऑफ हो जाता है, रीसेट का मतलब रीसेट हो जाता है, ठीक है ना। आगे देखिए हमको स्टाइल में जाना है। यहाँ पर की टच ऑफ, यदि ऑफ कंडीशन में रहेगा तो उसका कलर क्या रहेगा, ठीक है ना। तो शेप का कलर क्या रखना है और स्विच का कलर क्या रखना है वो हम दोनों यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो यदि हमको इस शेप का कलर चेंज करना है तो हम यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे। अभी ब्लू कलर है, हम ऑफ के लिए रेड कलर चूज़ कर लेते हैं, ठीक है।
ऑन के लिए हम यहाँ पर ग्रीन कलर चूज़ कर लेते हैं और देखिए ब्लिंकिंग ऑन के लिए हम यहाँ पर ग्रीन कलर चूज़ कर लेते हैं और देखिए ब्लिंकिंग, यदि हमने स्विच ऑन किया हुआ है और उसको ब्लिंक करवाना है तो यहाँ पर हम मीडियम, हाई या लो पर क्लिक कर सकते हैं। अब देखिए इसमें एक ब्लिंक ऑप्शन भी आता है। यदि हमने स्विच को ऑन करके रखा हुआ है तो वो ब्लिंक करना चाहिए या फिर कंटिन्यू ऑन रहना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पर देखिए मीडियम, हाई एंड लो, हम इस पर एक बार हाई पर क्लिक कर देते हैं। इसका मतलब ब्लिंक का मतलब ये होता है कि ये स्विच ऑन होने के बाद जब ग्रीन हो जाता है तो ये या तो कंटिन्यू ग्रीन रहे या फिर ब्लिंक होता रहे। जब ये सिमुलेशन होगा तो आपको और ज़्यादा समझ में आएगा, ठीक है ना। अब शेप एंड टेक्स्ट मतलब इसके अंदर हमको टेक्स्ट को भी ब्लिंक कराना है या फिर शेप को ही ब्लिंक कराना है, वो हम यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम शेप एंड टेक्स्ट पर क्लिक करते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए टेक्स्ट में फिर से क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए off is equals to on, हमको यहाँ पर एक बार क्लिक करना है, ऑफ और ऑन दोनों पर अलग टेक्स्ट लिखना है। तो देखिए हम यहाँ पर लिख देते हैं switch off, S W I T C H switch off, ठीक है। तो हम यहाँ पर स्विच ऑफ लिखते हैं तो इस तरह से स्विच ऑफ लिखा आ जाता है। और यदि इसके फॉन्ट साइज़ को हमको बढ़ाना है तो हम इसके फॉन्ट साइज़ को बढ़ा सकते हैं, ठीक है। इसको यहाँ पर आ, स्पेस है तो उसको हटा के स्विच ऑफ को नीचे लिख देता हूँ, ऑफ को नीचे करके इसको हम सेंटर में कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से सेंटर में आ जाता है। देखिए यदि इसके साइज़ को और बढ़ाना है तो और, और भी इसके साइज़ को हम बढ़ा सकते हैं जो कि इसके अंदर आ सके, ठीक है ना। फिर हमको यहाँ पर यदि बोल्ड करना है तो इसको हम बोल्ड भी कर सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए डिस्प्ले पोजीशन में मतलब इस टेक्स्ट को किधर रखना है, ऊपर रखना है, नीचे रखना है या सेंटर में रखना है। तो अभी हमने आ, सेंटर चूज़ किया हुआ है। फॉन्ट में देखिए यदि हमको इसका फॉन्ट चेंज करना है तो इसका फॉन्ट हम चेंज कर सकते हैं। कोई भी फॉन्ट जो हमको अच्छा लगता है वो फॉन्ट हम इसमें यहाँ पर चूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सारे टाइप के यहाँ पर फॉन्ट आते हैं। अभी मैं ये नॉर्मल फॉन्ट चूज़ कर लेता हूँ। अब हमको ऑन के स्विच की एडिटिंग करना है तो देखिए इसके आ, इसको हमको यहाँ पर लिखना पड़ेगा स्विच ऑन, ठीक है। इसको आ, थोड़ा नीचे ले लेता हूँ, एक बार स्पेस देते हैं, थोड़ा सेंटर में लेते हैं। यदि इसका कलर हमको चेंज करना है, बोल्ड करना है आ, या इसका फ़ॉन्ट साइज़ हमको बढ़ाना है तो इसका फ़ॉन्ट साइज़ भी हम इसमें बढ़ा सकते हैं। इसका फ़ॉन्ट साइज़ अभी मैं 28 कर देता हूँ। जो फॉन्ट ऑफ पुश बटन के लिए चूज़ किया है वही वाला हम ऑन पुश बटन के लिए भी चूज़ कर लेंगे, ठीक है। ओके करने के बाद देखिए यहाँ पर एक्स जीरो जीरो लिखा आता है और ये इस तरह का एक स्विच ऐड हो जाता है, ठीक है। इसी स्विच को मैं एक बार कॉपी करके पेस्ट करता हूँ और यदि यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो इस तरह से ये आ जाता है। फिर देखिए इसमें स्विच ऑन एंड ऑफ के जो भी सेटिंग है वो हम सेम रखते हैं। एक्स जीरो जीरो की जगह हम यहाँ पर एक्स जीरो जीरो वन पर एक बार क्लिक करते हैं और उसके बाद हम ओके कर देते हैं, ठीक है ना। हमको एक स्विच और ऐड करना है तो हम यहाँ पर इसको कॉपी करके पेस्ट करते हैं। फिर से एक्स जीरो जीरो की जगह एक्स जीरो जीरो टू हम यहाँ पर ऐड कर देते हैं। तो हमारे पास तीन स्विच हैं, एक्स जीरो जीरो, एक्स जीरो वन और एक्स जीरो टू, ठीक है ना। आ, उनकी जो भी सेटिंग्स है वो सारी कॉपी पेस्ट करी है। यदि आप चेंज करना चाहो तो चेंज कर सकते हो एज पर रिक्वायरमेंट।
अब देखिए हमको इन स्विच के साथ में आउटपुट को भी कनेक्ट करना है, तो यहाँ पर हमको बिट लैम्प पर एक बार क्लिक करना पड़ेगा। तो बिट लैम्प पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ पर देखिए इस तरह से इसको ड्रॉ करेंगे। ड्रॉ करने के बाद इस तरह का एक स्विच यहाँ पर ऐड होता है। इस पर यदि हम एक बार क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर हमको ऐड करना है वाई ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है ना। तो ये हमारा एक आउटपुट हो गया। ऑफ है तो ऑफ की कंडीशन किस तरह से रखनी है, ऑन की कंडीशन में स्विच का कलर क्या होगा वो कलर हम चेंज कर सकते हैं। इसको ब्लिंक कराना है या नहीं कराना है तो इसको हम ब्लिंक करा सकते हैं, ठीक है ना। टेक्स्ट में जाने के बाद देखिए ऑफ एंड ऑन की जो पोजीशन है दोनों की अलग अलग रहेगी। तो यहाँ पर हमको लिखना है लैंप ऑफ, फिर एक बार इंटर करेंगे, एक बार स्पेस देके इसको सेंटर में कर सकते हैं, ठीक है। यदि इसके फॉन्ट साइज इसकी फॉन्ट साइज़ बढ़ाना है तो फॉन्ट साइज़ को बढ़ा सकते हैं, बोल्ड कर सकते हैं। इसका कलर चेंज करना है तो इसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं, ठीक है ना। यहाँ पर ब्लू है, यदि हम यदि हमको ऑफ कंडीशन में रेड रखना है तो इसको हम रेड रख सकते हैं, ठीक है ना। आगे देखिए और भी कुछ सेटिंग करना हो, सेंटर करना हो या फिर कोई और इसमें फॉन्ट वगैरह चेंज करना हो तो कर सकते हैं। फिर एक बार हम ऑन पर क्लिक करते हैं, यहाँ पर लिखेंगे लैंप ऑन, ठीक है। एक बार ये स्पेस इसको हटा के हम एंटर करते हैं, फिर थोड़ी थोड़ी सी स्पेस देते हैं और देखिए इसकी फॉन्ट की साइज़ भी हम बढ़ा लेते हैं थोड़ा, इसको थोड़ा बोल्ड कर देते हैं। जो लैंप ऑन रहेगा वो ग्रीन रहेगा, ठीक है। ये सेंटर में नहीं आ रहा है तो इसको हम सेंटर में कर सकते हैं। आगे देखिए इसको हम ओके करते हैं, इस तरह का एक लैंप ऐड हो जाता है। इसको फिर हम कॉपी करके पेस्ट करेंगे। फिर देखिए इसकी जो एड्रेसिंग है वाई ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो इसको हम करेंगे वाई ज़ीरो ज़ीरो वन, ठीक है ना। तो जो प्रोग्रामिंग में हमने एड्रेसिंग करी हुई है वही एड्रेसिंग हमको एच एम आई में भी करना है। यहाँ पर देखिए X zero, X one and X two तीन हमने इनपुट यूज़ करे थे और वाई ज़ीरो और वाई वन दो आउटपुट यूज़ करे थे, ठीक है ना। तो इसमें भी हमने एक्स जीरो, एक्स वन और एक्स टू तीन इनपुट यूज़ कर लिए हैं और वाई ज़ीरो और वाई वन आउटपुट है, ठीक है ना। अब इसको हमको प्रोग्रामिंग के साथ में सिमुलेट कराना है तो वो कैसे कराएंगे देखिए। यहाँ पर देखिए सिमुलेशन एक्टिवेशन का एक ऑप्शन आता है, इसको हम कंट्रोल प्लस एफ टेन से भी सिमुलेट सिमुलेटर ऑन कर सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर लिखा हुआ आ रहा है रीडिंग प्रोजेक्ट डाटा, मतलब जो हमने प्रोग्राम बनाया हुआ है उसको ये रीड करता है और उसके बाद प्रोग्राम को रन करता है, ठीक है। यहाँ पर देखिए अनेबल टू कनेक्ट लिखा हुआ आ रहा है जी टी सिमुलेटर थ्री, ठीक है। एरर आने के बाद सबसे पहले अपने को यहाँ पर देखना है जी एक्स सिमुलेटर टू, मतलब जो प्रोग्रामिंग हमने करी है उसका जो सिमुलेशन कर रहे हैं वो कर रहे हैं हम जी एक्स सिमुलेटर टू में, ठीक है। तो हमको यहाँ पर सेटिंग में जाना है और यहाँ पर जी एक्स सिमुलेटर थ्री डला हुआ है, तो हमको यहाँ पर करना है जी एक्स सिमुलेटर टू। आप जो भी प्रोग्रामिंग कर रहे हो उसका जो भी सिमुलेशन आता है, तो सिमुलेशन के लिए इस तरह का एक सिमुलेटर ऑन होता है, उस पर सिमुलेटर वन है, टू है या थ्री है, वो हमको देखना है। उसके बाद उसी को हमको यहाँ पर कनेक्ट करना है। उसके बाद यदि हम ओके करते हैं और फिर स्टार्ट ऑफ सिमुलेशन पर एक बार क्लिक करते हैं, अब देखिए जी ओ टी टू थाउजेंड लिखा हुआ आता है और सिमुलेशन हमारा ऑन हो जाएगा। ये प्रोसेस हमको सिर्फ एक ही बार करना होगी। एक बार यदि हमने सिमुलेटर चूज़ कर लिया तो उसके बाद हमको बार बार ये प्रोसेस करना नहीं पड़ेगी। जैसे ही सिमुलेशन पर क्लिक करते हैं सिमुलेटर ऑटोमेटिकली एक्टिवेट हो जाता है, ठीक है ना। अब देखिए ये जो लैंप वन है, मतलब ये वाई ज़ीरो ज़ीरो है, ये ऑन भी है प्लस ये ब्लिंक भी कर रहा है, ठीक है ना। लेकिन यहाँ पर ऑन जब हो रहा है तब ये रेड लाइट हो रही है और जब ऑफ हो रहा है तब ये ब्लैक लाइट हो रही है, ठीक है ना। हमने अभी यहाँ पर कोई भी स्विच ऑन नहीं किया है, लेकिन यदि हम प्रोग्राम को देखेंगे तो इस प्रोग्राम में देखिए वाई ज़ीरो अभी ऑन है, ऑन है उसकी वजह से ये ब्लिंक कर रहा है, ठीक है ना। एक बार मैं इस एच एम आई को थोड़ा सा एडजस्ट कर देता हूँ। देखिए यदि हमको प्रोग्राम को जूम करना है तो यहाँ पर व्यू में जूम का एक ऑप्शन आता है। अभी 60% जूम है, इसको मैं 70% कर लेता हूँ, ठीक है। तो ये प्रोग्राम इस तरह से यहाँ पर देखो जूम हो गया है। अब एक्स ज़ीरो भी ऑन है, एक्स टू भी ऑन है, यहाँ पर देखिए वाई ज़ीरो भी ऑन है। अब यदि मैं एक बार एक्स टू को प्रेस करता हूँ, मतलब शिफ्ट प्लस इंटर यदि प्रेस करता हूँ तो ये ऑफ हो जाता है, ठीक है ना। वाई ज़ीरो जैसे ही ऑफ होता है, यहाँ पर देखिए लैंप भी ऑफ हो जाता है, ठीक है ना। और यदि मैं एक्स वन को एक बार प्रेस करता हूँ शिफ्ट प्लस इंटर से, तो देखिए यहाँ पर ये लैंप ऑन हो जाता है, ठीक है। ऑन होने के साथ साथ में ये ब्लिंक भी करता है। मतलब यदि हम प्रोग्रामिंग से किसी इनपुट या आउटपुट को ऑन ऑफ करते हैं तो एच एम आई में भी ऑन ऑफ होता है। और उसके साथ अब देखिए हम इसको भी यहाँ से ऑन करके देख लेते हैं। एक बार देखिए एक्स टू को ऑन करता हूँ, फिर एक्स ज़ीरो को यदि मैं ऑन करता हूँ तो देखिए वाई ज़ीरो ऑन हो जाता है। मतलब जैसे ही इस स्विच को ऑन करता हूँ मैं तो यहाँ पर एक्स ज़ीरो भी ऑन होता है और वाई ज़ीरो भी ऑन होता है, ठीक है। यदि इसको मुझे ऑफ करना है तो एक्स टू को ऑन करना पड़ेगा। एक्स टू को ऑन करने के लिए एक बार मैं स्विच ऑफ पर एक बार क्लिक करता हूँ तो देखिए एक्स टू ऑन होके ऑफ हुआ और वाई ज़ीरो ऑफ हो गया। सो, दोस्तों ये था एक छोटा सा वीडियो पीएलसी और एचएमआई को कम्युनिकेशन कराने के बारे में। नेक्स्ट वीडियो में हम मित्सुबिशी के gx work3 के सॉफ्टवेयर की थोड़ी डिटेल भी देख लेंगे कि इसमें ऑनलाइन प्रोग्राम एडिट कैसे होता है, प्रोग्राम को अपलोड कैसे करना है, वो सारी चीज़ें हम एक बार डिटेल देख लेंगे। और जो एचएमआई का सॉफ्टवेयर है, इस एचएमआई के सॉफ्टवेयर में और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो इन ऑप्शंस में क्या-क्या होता है वो सारी चीज़ें भी हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ता है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि मेरे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।